दोस्तों, आज समझेंगे support and resistance के बारे में। अगर आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन से पॉइंट्स को एंकर करे support and resistance ड्रॉ करने के लिए, कौन सा पॉइंट और कौन सा स्विंग इंपॉर्टेंट स्विंग है support and resistance को ड्रॉ करने के लिए, और खासकर support and resistance पे ट्रेडिंग किस तरह से करेंगे, क्या चीज देखना है जब प्राइस अप्रोच करती है support and resistance को, अगर ये सब चीज आपको कंफ्यूज करती है तो आज का एपिसोड आपके लिए है, देखिएगा जरूर पूरा। तो नमस्कार, मैं bharat jhunjhunwala आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आपके बहुत सारे कमेंट मैंने पढ़े और आपके कमेंट से एक कलेक्टिव प्रॉब्लम जो मुझे नजर आई वो थी support and resistance की। support and resistance ट्रेडिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग होती है और खासकर support and resistance की हम बात करें तो वो technical analysis का बेस होता है, उसी पे सारी चीजें जो है टिकी हुई है। तो support and resistance में ज्यादातर तकलीफें ये आती है कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि कहां से किस पॉइंट पे हम एंकर करें अपनी ट्रेंड लाइन को, या किस पॉइंट पे हम एंकर करें वो सपोर्ट को, किस पॉइंट पे हम एंकर करें रेजिस्टेंस को। तो आज के एपिसोड में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि वो एंकर पॉइंट्स कैसे सिलेक्ट किया जाए, कौन सा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होता है, कौन सा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस होता है और किस तरह से हमें support and resistance को ड्रॉ करना है। तो फिर जैसे जैसे हम ये सीरीज को आगे लेके चलते जाएंगे, हम आपको support and resistance को ज्यादा इफेक्टिव कैसे ट्रेड करें उन support and resistance पे, वो भी हम डिस्कस करेंगे और support and resistance से रिलेटेड काफी चीजें हम आगे डिस्कस करेंगे। तो आप जरूर हमारे साथ बने रहिएगा इस पूरी सीरीज के दौरान। फ्रेंड्स, अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि नीचे लगे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ आपने विचार, अपने सुझाव नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, क्योंकि देखिए आपके सुझाव, आपके विचार, आपके कमेंट से ही पता चलता है कि कौन सा कहां पर आपको तकलीफें आ रही है और हमें कौन से एरिया में नया अपना एपिसोड लेके आना है। साथ ही साथ फ्रेंड्स, बहुत जरूरी है कि आप शेयर करें। देखिए आपका प्यार मिल रहा है, आपको क्या एनकरेजमेंट मिल रहा है और हम इस तरह के कंटेंट आपके लिए बार-बार लेके आने के लिए तत्पर होते हैं, तो आपके प्यार से, आपके एनकरेजमेंट से ही ये मुमकिन है। तो जरूर शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो स्टॉक मार्केट में इंटरेस्टेड है, स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करना चाहते हैं, सीख कर ट्रेडिंग करना चाहते हैं। साथ ही साथ आप फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, ट्विटर पे, बहुत जगह आप हैं, तो आप वहां पर भी शेयर कर सकते हो। अरे व्हाट्सएप पे तो आजकल सभी है ना, बहुत सारे ग्रुप है, हमारे फैमिली के ग्रुप है, ससुराल का ग्रुप होता है, दोस्तों का ग्रुप होता है, बहुत ग्रुप होता है, मॉर्निंग वॉक का ग्रुप होता है, किटी पार्टीज के ग्रुप होते हैं, तो वहां पर आप हमारा वीडियो ये जरूर शेयर करें और इसके बदले हम आपको ये प्रेजेंटेशन दे देंगे। ये प्रेजेंटेशन आप अपनी, अपने पास रख सकते हैं एज ए रेफरेंस और बार बार उसको रेफर कर सकते हो। तो आपको सिर्फ ये करना है कि वीडियो शेयर करके हमारे व्हाट्सएप नंबर पर हमें बता देना है कि आपने वीडियो शेयर किया है और ये प्रेजेंटेशन हम आपको दे देंगे। तो जल्दी से आगे बढ़ते हैं अपने टॉपिक के तरफ और आज हम देखेंगे कि किस तरह से हमें support and resistance को ड्रॉ करना है। support and resistance को कौन सा वो Anchor Point है जहां पर support and resistance को हमको एंकर करना है, किन स्विंग को, कौन से स्विंग को पहचानना है और क्यों स्विंग को पहचानना है, ये भी जरूरी होता है। तो सबसे पहले समझते हैं support and resistance होता क्या है। देखिए, जब आ, कोई भी चीज जब आपके साथ डिस्कस होती है या कोई भी चीज आप पढ़ते हो या कोई भी चीज के बारे में आप अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हो, तो हमेशा उसके पीछे का रीजन समझना बहुत जरूरी है कि क्यों वो चीज वहां पर क्यों हो रहा है। कोई आपको बता रहा है, कोई आपको समझा रहा है, तो क्या रीजन है, कोई तो रीजन होगा। आपकी सारी analysis should be backed by a reason. तो पहले हम देखते हैं कि support and resistance होता क्या है, राइट, और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, इसको समझेंगे कि क्या होता है। देखिए, support and resistance का डेफिनेशन हम लेते हैं, यहाँ पर डिफाइन करते हैं support and resistance को। support and resistance, support खासकर एक लो लेवल को रिप्रेजेंट करता है जहां पर स्टॉक प्राइस जब रीच करती है तो एक बार वहां पर जाकर हॉल्ट करती है। जो स्टॉक, जो प्राइस की फॉल होती है वो वहां जाकर रुक जाती है और वहां से जो प्राइस है बढ़ना शुरू कर देती है। इसका मतलब यह है कि समझिए, प्राइस जैसे नीचे की तरफ डाउन ट्रेंड हो रहा था, एक लेवल ऐसा आता है जहां पर यह डाउन ट्रेंड रुक जाती है और फिर प्राइस जो है ऊपर की तरफ मुड़ना शुरू कर जाती है। तो इस लेवल पे एक्चुअली डिमांड आ गई और इस लेवल को हम सपोर्ट लेवल बोलते हैं। अब ये लेवल जो है वो आगे प्राइस के लिए सपोर्ट की तरह काम करेगा। वैसे इस उस ठीक इसका ऑपोजिट होता है रेजिस्टेंस। जब प्राइस राइज कर रही है तो एक लेवल पे जाकर प्राइस जो है will stop rising और स्टार्ट ड्रॉपिंग। तो कोई कारण से वहां पर जाके प्राइस ने गिरना शुरू कर दिया तो क्या होता है, वहां पर सप्लाई आ जाती है। जैसे कि यहां पर ये जो प्राइस है ये राइज कर रही है, प्राइस चल रही थी, समथिंग हैपेंड here, right, यहाँ पर सेलर्स आ गए, हम कह सकते हैं सेलर्स आ गए और प्राइस यहाँ पर रुक कर बढ़ने के जगह गिरना शुरू कर दी। तो ये जो ये जो जगह, ये जो पॉइंट है ये आगे जाके रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। तो बेसिकली हम उन दो पॉइंट को सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहते हैं। आगे देखिए, among all the aspects of technical analysis perhaps the most important and actionable, बात को समझिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट और एक्शनेबल कॉन्सेप्ट है ये। बिना support and resistance को जाने और बिना support and resistance को ड्रॉ करे technical analysis का कोई वजूद ही नहीं। technical analysis चाहे आप पैटर्न ट्रेडिंग बोलो, चाहे आप किसी भी तरह की ट्रेडिंग बोलो, वो support और रेजिस्टेंस पे ही एंकर्ड होती है। तो support और रेजिस्टेंस अगर नहीं है, अगर आप support and resistance को ठीक से नहीं समझ रहे हो या support and resistance को आप ठीक से डिसाइफर नहीं कर पा रहे हो, तो आपके लिए technical analysis बेकार है, क्योंकि technical analysis का बेस जो मुद्दा है वो support and resistance से ही शुरू होता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट और एक्शनेबल कॉन्सेप्ट होता है technical analysis का support and resistance. बाकी जैसे मैंने आपको कहा, देखिए प्राइस पैटर्न की अगर हम बात करें या कोई भी प्राइस पैटर्न, जैसे हम बात करते हैं ट्रायंगल की, रेड ट्रायंगल की, फ्लैग की, पेनेंट की, हेड एंड शोल्डर की, कोई भी प्राइस पैटर्न की आप बात करें, उनका जो बेस है वो टेक्निक, ये वो support और रेजिस्टेंस है। इवन अगर आप, आप मार्केट स्ट्रक्चर की जब हम बात करते हैं, जब मार्केट पूरा स्ट्रक्चर जो एक higher high, lower high, higher low, lower high, ये सब जो हम कहते हैं, जिस पूरे स्ट्रक्चर में मार्केट बेस्ड होता है, जो एक लाइफ साइकिल होती है स्टॉक की, ये जो पूरा स्ट्रक्चर होता है ये support and resistance पे बेस्ड होता है। support and resistance समझना बहुत इंपॉर्टेंट है और अगर आप ये स्टडी समझने में चूक गए तो आप समझो technical analysis आपके लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। देखिए, केवल इंडिकेटर के बेसिस पे ट्रेडिंग नहीं होती है, केवल आप बॉलिंजर बैंड सिर्फ लगा लो तो ट्रेडिंग नहीं होगी, केवल इंडिकेटर्स लगा लो तो ट्रेडिंग नहीं होगी। सब चीज को एक हार्मनी में यूज किया जाता है, सब चीज को स्टैकअप किया जाता है और फिर जाके एक ट्रेडिंग सिस्टम बनता है। तो ऐसा नहीं है कि कोई आ, अगर कहे कि भाई मैं सिर्फ एलियट वेव यूज कर रहा हूं तो एलियट वेव के बेसिस पे ट्रेडिंग करेंगे, नहीं, वो भी support रेजिस्टेंस यूज करते हैं, price action वो भी यूज करते हैं, मोमेंटम वो भी यूज करते हैं। उसी तरह से कोई price action अगर हम, जैसे कि हम price action यूज करते हैं, मोमेंटम यूज करते हैं या कुछ भी यूज करते हैं, तो support रेजिस्टेंस जो होता है वो बेस होता है, राइट। तो support रेजिस्टेंस को समझना बहुत जरूरी है और one of the most important study है। तो यहाँ पर देखिए, इस चार्ट पे अगर आपको दिखाई दे रहा है तो क्या हुआ, यहाँ पर वही चीज है, प्राइस यहाँ राइज कर रही थी और राइज करते करते इस पॉइंट पे आके प्राइस जो है वो स्टॉप हो गई। आप देखिए, ठीक से समझिए, इस पॉइंट पे आकर प्राइस जो है वो स्टॉप हो गई। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर किसी तरह का सप्लाई आ गया, सप्लाई आ गया, किसी तरह का सेलिंग फोर्स यहाँ पर आ गई। अब ये जो पॉइंट है ये आगे जाके देखिए रेजिस्टेंस का काम कर रही है। जब प्राइस यहाँ पहुंच रही है तो ये प्राइस को वापस नीचे की तरफ ढकेल रही है, फिर ये देखिए आगे जाके वापस रेजिस्टेंस का काम कर रही है। मतलब कि ये जो एरिया है, ये जो Anchor Point है, ये सप्लाई का Anchor Point है और ये आगे एक रेजिस्टेंस की तरह काम करती है। उसी तरह से देखिए ये प्राइस यहाँ गिर रही थी और ये जो हॉल्ट, ये जो फॉल है यहाँ जाके रुक गया। तो यहाँ पर क्या आ गई, यहाँ पर बायर्स आ गए, राइट, यहाँ बायर्स आ गए। अब ये जो लेवल है देखिए आगे जाके support का काम करता है, तो इसीलिए हम इस लेवल को support लेवल बोलते हैं, इसीलिए इस लेवल को support लेवल बोला जाता है और इस लेवल को रेजिस्टेंस लेवल बोला जाता है। अभी हमें क्या देखना है कि क्यों हम इस पॉइंट को, हम इस पॉइंट को क्यों चूज करें एज ए support, हम इस पॉइंट को क्यों चूज करें एज ए support, राइट, ये हमारा Anchor Point क्यों होना चाहिए, ये हमें देखना है आज के एपिसोड में। देखिए बहुत बड़ी डिफिकल्टी ये होती है, मैंने बहुत जनों को देखा है कि चार्ट्स पे मल्टीपल लाइन खींच देते हैं, राइट, और वो पूरा चार्ट, चार्ट जो है वो लाइन से, लकीरों से भर देते हैं support and resistance ड्रॉ कर करके। और फिर क्या होता है ना कि अगर इतना लाइन आप बना दोगे चार्ट पे तो आपको ट्रेडिंग करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, राइट। तो कोई स्पेशल Anchor Points होते हैं जो हमें ध्यान में रख के उन्हें support रेजिस्टेंस के लिए चूज करना पड़ता है। और एक और चीज मैं आपको बता दूं कि ये जो है हर एक टाइम फ्रेम पे एप्लीकेबल है, तो ऐसा नहीं है कि पांच मिनट के चार्ट पर support रेजिस्टेंस नहीं बनेगा। एक मिनट के चार्ट से लेकर आप monthly chart, quarterly chart, yearly chart भी देख लो, सब पे support रेजिस्टेंस बनता है, सब पे support रेजिस्टेंस एप्लीकेबल होता है। जितना बड़ा चार्ट जितना ऊँचा टाइम फ्रेम उतना उसका सिग्निफिकेंस होता है, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो आगे देखते हैं वाई support and resistance. अब हमने support and resistance की बात तो कर ली, अब हम ये समझते हैं कि वाई support and resistance, क्यों क्यों मैं इतना support और रेजिस्टेंस पे आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, क्यों मैं इतना support and resistance के बारे में बात कर रहा हूं। देखिए, almost every trading system, every trading system has to utilize support resistance for a working model. अगर कोई भी ट्रेडिंग सिस्टम आप इस्तेमाल कर रहे हो तो याद रखिएगा support और रेजिस्टेंस उसमें आपको इस्तेमाल करना ही है एक वर्किंग मॉडल बनाने के लिए। बिना मतलब देखिए अंधाधुन कहीं पर भी गोली चला देना वो स्टॉक मार्केट में काम नहीं करता है, राइट। तो कोई भी ट्रेडिंग सिस्टम है, आप जैसे समझिए ये ये जो स्टॉक है ऊपर बढ़ रहा है, तो अब मैं आपको बोलूँगा कि इसे बाय करना है, तो आपको बाय करने के लिए एक जगह चाहिए, राइट। आप एक पॉइंट ढूंढोगे, अब ऐसा नहीं कि बाय करना तो यहाँ पर जाके बाय कर लोगे रैंडमली, नहीं। हम क्या कोशिश करते हैं कि हमें बाय करना है तो हम सपोर्ट के पास बाय करें, राइट। अब ये एरिया एक सपोर्ट का एरिया है। अब आप पूछोगे क्यों मैंने इस एरिया को सपोर्ट का एरिया माना, वो हम देखेंगे कि क्यों इस एरिया को सपोर्ट का एरिया माना, क्यों ये पॉइंट एक एंकर पॉइंट है। तो हम क्या, जो मैं बताना चाह रहा हूं कि एवरी ट्रेडिंग सिस्टम, कोई भी ट्रेडिंग सिस्टम हो, उसको एक वर्केबल मॉडल, एक वर्केबल हाइपोथेसिस अगर उसका होना है तो वो support और रेजिस्टेंस को जरूर इंक्लूड करेगा, नंबर वन। दूसरा, the structure of the market is based on understanding how support and resistance work. जैसे मैंने आपको कहा कि मार्केट स्ट्रक्चर जो होता है, कोई भी स्टॉक की लाइफ साइकिल होती है वो इस तरह की लाइफ साइकिल होती है, राइट। कोई भी stock, every stock, every commodity, every forex pair, आप कुछ भी बोलिए, इस साइकिल से गुजरता है। अब ये जो साइकिल है, ये इसे हम मार्केट स्ट्रक्चर बोलते हैं। अब ये मार्केट स्ट्रक्चर में बहुत सारे फेजेस होते हैं, एक्यूमुलेशन फेज होते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन फेज होते हैं, मार्कअप फेज होता है, मार्क मार्क डाउन फेज होता है। तो ये जो सारे सारे जो जितने भी फेज हैं उनको हम कैसे कैटेगराइज करते हैं, उनको इस ट्रेंड में कहां वो प्लेस्ड है उसको देख के कैटेगराइज करते हैं। साथ ही साथ support resistance एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये पूरे मार्केट स्ट्रक्चर को कैटेगराइज करने में, मार्केट स्ट्रक्चर को समझने में, राइट। तो जैसे डाउ डाउ थ्योरी है या आप वाइकॉफ का मॉडल बोलो, कुछ भी बोलो, तो मेन बेसिस support और रेजिस्टेंस ही है। आप अगर support और रेजिस्टेंस आप नहीं इस्तेमाल कर रहे हो तो आप समझ के रखो कि आप मार्केट स्ट्रक्चर से धोखेबाजी कर रहे हो। नेक्स्ट हम आते हैं कि ये ये हो गया। नेक्स्ट हम आते हैं यहां पर देखिए, understanding support and resistance helps us in planning our trades. Most important है कि ये हमें अपने ट्रेड्स को प्लान करने में मदद करता है कि कहां पर ट्रेड लेना है, कहां एंट्री लेनी है, कहां एग्जिट लेनी है, कहां स्टॉप लॉस लगाना है, ये सब हम support और रेजिस्टेंस के मदद से ही कर सकते हैं। देखिए जैसे मैंने आपको कहा कि रैंडमली कहीं पर भी आप एंटर नहीं कर सकते हो किसी भी ट्रेड में। हमें एक पॉइंट चाहिए जिसे हम बोलते हैं स्पेसिफिक एंट्री पॉइंट चाहिए। हमें एक पॉइंट चाहिए जहां पर हम अपना ऑर्डर प्लेस कर सके। उसके पीछे एक रैशनल चाहिए कि क्यों हम वहां पर ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं। तो वो support और रेजिस्टेंस अगर आपके पास है तो आप अपना टारगेट, जैसे कि टारगेट अब क्या होता है जनरली कि हम क्या करते हैं कि अगर भाई सपोर्ट एरिया के पास आप बाय कर रहे हो तो ये सपोर्ट एरिया है, ये रेजिस्टेंस एरिया। जनरली हम बोलते हैं कि जो अपना प्रॉफिट बुकिंग है वो रेजिस्टेंस एरिया के पास हम कर लेगा। तो यहाँ पर देखिए आपको अपना एंट्री मिल गया, आपको अपना टारगेट मिल गया, और जनरली सपोर्ट एरिया के नीचे हम अपना स्टॉप लॉस रखते हैं तो अपना स्टॉप लॉस भी हमें मिल गया। तो एंट्री, एग्जिट और स्टॉप लॉस तीनों को डिफाइन करने के लिए support रेजिस्टेंस का समझना बहुत जरूरी है। अब, अब आप ये पूछोगे या अब आप ये आपके मन में ये जहन में सवाल आएगा कि कैसे वर्क करता है, क्या ये support रेजिस्टेंस वर्क करता है? क्योंकि आप चार्ट खोल के बैठोगे तो आप देखोगे कि बहुत सारे Anchor Point आप चूज कर सकते हो, बहुत सारे लाइन चूज कर सकते हो, और जनरली जब इतने सारे Anchor Point, इतने सारे लाइन आ जाते हैं तो फिर बोलोगे भाई हर एक ही जगह support रेजिस्टेंस होना चाहिए। तो क्या ये support रेजिस्टेंस रियली वर्क करता है? क्या ये support रेजिस्टेंस और क्यों वर्क करता है, ये इंपॉर्टेंट है। ये एक तो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्यों वर्क करता है। तो सबसे पहले यहां पर देखिए, सपोर्ट स्विंग जो होती है वो Anchor Point की तरह काम करती है। क्यों काम करती है? Anchor Point की तरह काम करती है। अगर किसी स्विंग में आप ऐसे ये प्राइस नीचे गिर रहा है, यहां पर अगर प्राइस रुक गया तो इसे हम Anchor Point बोलते हैं। Anchor Point अभी ये Anchor Point की तरह काम करता है। अब ये एक्सपेक्टेशन होती है कि जब प्राइस फ्यूचर में इस एरिया में पहुंचेगा तो लोग वापस बाय करेंगे और प्राइस ऊपर की तरफ जाएगी। तो ये Anchor Point आप कैसे खोजोगे? support रेजिस्टेंस की स्टडी से खोजोगे। आपको ये Anchor Point का पता कैसे चलेगा? support रेजिस्टेंस की स्टडी से पता चलेगा। तो ये Anchor Point स्टडी जो हमें मिलती है वो support रेजिस्टेंस के, support रेजिस्टेंस की स्टडी से मिलती है, राइट। तो अब जैसे कि हम बोलते हैं कि डिमांड एरिया से प्राइस ऊपर की तरफ रिवर्स कर गया या सप्लाई एरिया से प्राइस जो है नीचे की तरफ रिवर्स कर गया, वो जो स्टडी होती है डिमांड सप्लाई की वो support रेजिस्टेंस की वजह से मिलती है, वो इस Anchor Point की वजह से मिलती है। अब ये Anchor पॉइंट्स जो होते हैं उन्हें कौन बनाता है? अब Anchor Point, Anchor Point, ये Anchor Point कौन बनाता है? मार्केट मेकर्स, जो बिग प्लेयर्स हैं, जिसे हम एच एन आई कह सकते हैं, आप उसे एफ आई आई कहिए, डी आई आई कहिए। तो इसमें जैसे म्यूचुअल फंड्स आ जाते हैं, इसमें एल आई सी आ जाता है, एफ आई आई इसमें फॉरेन इन्वेस्टर्स आ जाते हैं, एच एन आई में बड़े प्लेयर्स, राइट, जैसे कि दमानी जी, rakeshjhunjhunwala जी, या आप जिसे और मनीष खुराना जी, तो इस तरह के प्लेयर, विजय केडिया जी, जो बड़े प्लेयर हैं, तो वो यहाँ पर आ जाते हैं। तो इन लेवल्स पे वो आ जाते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए, ये जो एंकर पॉइंट्स होते हैं, जहां से मैंने कहा कि ये support and resistance की तरह जो इस्तेमाल होता है, वो मार्केट मेकर्स बनाते हैं। क्योंकि देखिए प्राइस अगर नीचे गिर रही है तो प्राइस को यहां रोकने का हिम्मत, प्राइस को यहां रोकने का हिम्मत, यहां बाय ऑर्डर देने का हिम्मत, यहां प्राइस को रोकने का हिम्मत आपके और मेरे छोटे जैसे छोटे ट्रेडर्स के बस में नहीं है। अपने क्या है भाई, अपने तो कितना कितना ले लेंगे, पांच हजार, दस हजार, पंद्रह हजार स्टॉक ले लेंगे, एक लाख, दस लाख, पांच लाख, पचास लाख का ऑर्डर मार दोगे, उससे ज्यादा क्या होगा। लेकिन ये जो प्लेयर होते हैं, जो बड़े प्लेयर होते हैं, वो सौ सौ करोड़ में ऑर्डर खेलते हैं, करोड़ों का ऑर्डर खेलते हैं। तो इसीलिए क्या होता है कि प्राइस जो गिरता रहता है वो यहाँ हॉल्ट हो जाता है, वो एंकर पॉइंट बन जाता है। अब ये जब एंकर पॉइंट बन जाता है तो हमें पता लगता है कि अब ये सपोर्ट हो गया। अब ये क्या होता है ना, ये जो बंदा, ये जो मार्केट मेकर है, बड़ा बंदा है, इसने यहां पर अपना प्राइस, इस प्राइस पे उन्होंने एंट्री कर ली। अब समझो, देखो यहां पर इस लॉजिक को ठीक से समझिए, अगर आपने इस लॉजिक को समझ लिया तो मजे हैं। अब समझिए, ये भैया जो एंकर पॉइंट इन्होंने क्रिएट किया, ये एंकर पॉइंट जो है वो एक बड़े बंडे ने, जिसे हम बोलते हैं मार्केट मेकर, इन्होंने क्रिएट किया। ये सौ रुपए में इन्होंने क्रिएट किया, सौ रुपए के आसपास। अब यहां पर प्राइस थोड़ा सा ऊपर जाता है और फिर समझिए यहां पर जो सप्लाई होती है उसकी वजह से थोड़ी सेलिंग आती है। अब ये प्राइस जब वापस सौ में आएगा तो अगर ये सौ के नीचे ज्यादा गया तो यहां पर क्या होगा, ये जो मार्केट मेकर है उसको नुकसान होना शुरू होगा, उसको नुकसान होना शुरू होगा। उसने जब यहां पर स्टॉक खरीदा तो स्टॉक के बारे में बहुत रिसर्च करी है, बहुत ग्राउंड वर्क किया है, बहुत डीप रिसर्च की है, मैनेजमेंट से मिला, प्रोडक्ट लाइनअप देखा, उन्होंने बहुत काम किया है। उसके बाद उन्होंने यहां पर बड़ा ऑर्डर डाला है। तो अब वो कभी नहीं चाहेंगे कि उनका नुकसान यहां पर हो, वो कभी अपने इस लेवल से प्राइस को नीचे नहीं आने देंगे। उनकी कोशिश ये रहेगी कि प्राइस यहां से ज्यादा नीचे नहीं जाए, थोड़ा सा नीचे जाए, और जैसे ही प्राइस जो है एंकर पॉइंट के पास आएगी वो क्या करेंगे, वापस अपना बाय ऑर्डर डालेंगे। वो यहां से प्राइस को ज्यादा टूटने नहीं देंगे। तो ये जो मार्केट मेकर है ये यहां पर सपोर्ट क्रिएट करता है, ये यहां पर एंकर पॉइंट क्रिएट करता है, और इनके ही फुट स्टेप्स, इनके ही फुट स्टेप्स हम फॉलो करते हैं, इनके ही फुट स्टेप्स हम फॉलो करते हैं, इनके ही पद चिन्ह हम फॉलो करते हैं, और ये यहां पर एक सपोर्ट लेवल बना देता है। सेम इसका रिवर्स रेजिस्टेंस के लिए एप्लीकेबल है, रेजिस्टेंस भी सेम इसी फंडा पे क्रिएट होता है। तो ये जो पॉइंट है ये रैंडम पॉइंट नहीं है, ये जो एंकर पॉइंट होते हैं ये रैंडम पॉइंट नहीं होते।
बात ले दे के वहीं पर आ गई, वहीं पर हम वापस आ गए कि ये एंकर पॉइंट को सिलेक्ट कैसे करें, ये एंकर पॉइंट को खोजे कैसे। आज हम उसी को डिस्कस करने वाले हैं माई बाप कि आप इस एंकर पॉइंट को कैसे खोजो। अब यहां पर देखिए क्या हुआ, प्राइस जो था वो नीचे गिर रहा था, प्राइस जो था नीचे गिर रहा था, प्राइस, प्राइस यहां पर देखिए जो है बार बार lower highs lower lows lower high lower lows बना रही है। इसका मतलब प्राइस डाउन ट्रेंड में है, प्राइस नीचे गिर रही थी। अब यहां पर क्या हुआ, प्राइस हॉल्ट हो गई, जो फॉल है वो यहां पर आके हॉल्ट हो गया, यहां पर आके हॉल्ट हो गया। क्यों हॉल्ट हो गया भाई? किसी ने बाई ऑर्डर मारा, राइट, किसी ने बाई ऑर्डर मारा, किसी ने बाई किया, किसी को लगा कि बस अब ये स्टॉक जो है यहां पहुंचा है तो ये उनके लिए वैल्यू क्रिएट करता है, ये उनके लिए वैल्यू बाय है, राइट। तो यहां पर बाय ऑर्डर इन्होंने क्रिएट किया, यहां पर डिमांड आ गई। अब ये जो है एंकर पॉइंट है। अब यहां पर देखो ये जो लेवल है ये किस तरह से काम कर रहा है और बार बार प्राइस को यहां इस लेवल से गिरने नहीं दे रहा है। वो नहीं गिरने देगा, वो नहीं गिरने देगा। अगर उसको इस स्टॉक में कन्विक्शन है, अगर उसको लगता है उसके रिसर्च में दम है, उसके स्टॉक में कन्विक्शन है, तो वो यहां से प्राइस को गिरने नहीं देगा। और उसके बाद यहां से देखिए प्राइस जो है सपोर्ट से बढ़ के ऊपर की तरफ जाती है। तो ये एंकर पॉइंट खोजना बहुत जरूरी है। ये एंकर पॉइंट कैसे खोजे और ये एंकर पॉइंट क्या है, इसको समझना बहुत जरूरी होता है। ये एक इंपॉर्टेंट लेवल होता है। अगर आप इस चीज को समझ जाते हो ठीक से तो आपको आगे बहुत आसानी होगी डिमांड जोन, सप्लाई जोन, ये सब समझने में। देखिए अब पहले वो एंकर पॉइंट जो होता है उसकी साइकोलॉजी समझना बहुत जरूरी है कि एंकर पॉइंट बनता क्यों है, क्या साइकोलॉजी है, एंकर पॉइंट का मतलब क्या होता है, वहां पर एक्चुअली होता क्या है ये समझिए। प्राइस ठीक है, सपोर्ट है, रेजिस्टेंस है, ये सब हम जानते हैं, लेकिन क्यों वो सपोर्ट बन रहा है, क्यों रेजिस्टेंस बन रहा है, क्या हो रहा है एक्चुअली। जब भी हम मार्केट की बात करते हैं तो मार्केट में तीन तरह के पार्टिसिपेंट्स होते हैं। मार्केट में तीन तरह के पार्टिसिपेंट्स होते हैं, ये देखिए उनके बारे में समझते हैं। तो पहला पार्टिसिपेंट होता है कि जो स्टॉक को होल्ड करके रखा है और वो वेट कर रहा है कि प्राइस यहां से बढ़े। दूसरा होता है शॉर्ट करने वाला, जो इस आशा में है कि प्राइस यहां से गिरे। तो अगर एक बायर है तो एक सेलर तो हो गई। बायर क्या सोचता है कि मैंने खरीदा है, उसकी एक्सपेक्टेशन होती है प्राइस बढ़े तो वो बेचे। सेलर जो होता है वो क्या होता है, वो उसकी एक्सपेक्टेशन होती है प्राइस जो गिरे तो वो वापस नीचे के दरों पे उससे खरीद ले। तीसरा बंदा जो होता है वो साइड लाइन से बैठा हुआ बंदा होता है, अनडिसिसिव बंदा होता है। वो बोलता है कि एक बार एक बार ये प्राइस एस्टैब्लिश्ड हो जाए कि भैया मुझे पता चल जाए कि यहां से और प्राइस नहीं गिर रहा है, यहां से और प्राइस नहीं गिर रहा है, तो मैं बाई कर लूंगा। या जब वो शॉर्ट करने के लिए सोचेगा तो ये देख, ये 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 एस्टैब्लिश करना सोचता है कि यहां से रेजिस्टेंट एस्टैब्लिश हो जाए। रेजिस्टेंस एस्टैब्लिश हो गया, अब उसके दिल में तसल्ली होगी कि भैया अब मैं यहां से नहीं बेचूंगा। तो ये जो अनडिसिसिव बंदा होता है, ये बिन पेंडे का लोटा होता है, ये मौका देखकर बायर या सेलर कुछ भी बन जाता है। तो अब इन तीनों के पीछे, इन तीनों इन तीनों के दिमाग में क्या चल रहा है, इन तीनों के दिमाग में कौन से इमोशंस दौड़ रहे हैं, आइए उसकी चर्चा करते हैं। तो पहले यहां पर देखिए क्या हुआ, ये सेम चार्ट है, देखिए ये प्राइस गिरी यहां पर और फिर यहां हॉल्ट हुआ। अभी मैं यहां पर आपको ये समझाना चाहता हूं कि एक्चुअली हुआ क्या। देखिए सबसे पहले प्राइस यहां नीचे गिरना शुरू हुई, प्राइस नीचे गिर के यहां हॉल्ट हो गई, राइट। यहां प्राइस गिरना बंद हो गया, यहां पर मार्केट मेकर आ गया, यहां पर मार्केट मेकर आ गया, बिग बॉस आ गया, कुछ भी आप बोलिए जो हम यूज करते हैं, मिस्टर गोगो आ गया, जो भी आप बोलिए, जो हम बात, जो हम मार्केट मेकर को डिफाइन करते हैं। तो उसने यहां पर अपने रिसर्च के हिसाब से उसको पता चला कि स्टॉक की वैल्यूएशन अच्छी है, इस प्राइस पे कंपनी में बहुत कुछ अच्छा होने वाला है, नया प्रोडक्ट आ रहा है, मैनेजमेंट में चेंज है वगैरह सब उसे पता चला। तो उसने यहां पर अपना बाय ऑर्डर मारा। बाय ऑर्डर मारने की वजह से यहाँ जो प्राइस है वो हॉल्ट हो गई। उसके साथ साथ और बंदों ने भी यहाँ पर खरीदा, क्योंकि उनको लगा कि भाई प्राइस यहाँ रुक गई है तो हम भी खरीद ले। बहुत जन होते हैं ना जो वैल्यू बाइंग करने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पर जब प्राइस ऊपर जा रहा है, यहां पर प्राइस जब ऊपर जा रहा है तो क्या हो रहा है, जो बंदा यहां पर खरीदा है वो खुश है, वो हैप्पी है, और वो सोचता है कि अगर प्राइस वापस नीचे आए, इस सपोर्ट लेवल पे आए तो मैं और खरीद लूं, थोड़ा और खरीद लूं, थोड़ा और खरीद लूं, राइट। तो यहां पर क्या हो रहा है उसको, यहां पर वो क्या हो रहा है, यहां पर वो हो रहा है ग्रीडी। ठीक से समझिएगा, बहुत मजेदार चीज है। और अगर आप इसके पीछे का लॉजिक समझ जाओ ना तो आपकी गेम तो ऐसे ही चेंज हो जाएगा। फिर यहां पर देखिए, ये जो बंदा जिसने शॉर्ट किया था यहां पर, भाई अगर इसने खरीदा तो किसी ना किसी ने बेचा होगा, किसी ना किसी ने शॉर्ट सेल भी किया होगा, राइट। या किसी ने अपना माल सोचा होगा कि यहां बेच देते हैं नीचे में खरीद लेंगे, या यहां बेच देते हैं नीचे में खरीद लेंगे तो थोड़ा एवरेज हो जाएगा। ऐसे बहुत सारे बंदे होते हैं। तो उन्होंने यहां पर क्या किया, अब वो देख रहे हैं कि बार बार प्राइस जो टक्कर खा के नीचे नहीं जा रही है। अब वो जो बंदे होते हैं ना वो नर्वस हो जाते हैं, वो बोल रहे यार प्राइस तो नीचे नहीं जा रही है, हम लोगों ने बेच तो दिया, अब प्राइस नीचे नहीं जा रही है, कहीं कवर नहीं कर पाए तो, कहीं प्राइस बहुत ऊपर चला गया, हमें नुकसान लग गया तो, तो वो यहां क्या करेंगे, वो यहां अपने शॉर्ट्स को कवर करेंगे।
वो अपने शॉर्ट्स को कवर करेंगे। यहां पर कौन सा इमोशन आ गया, ध्यान से समझिए, बहुत मजेदार चीज है। यहां आ गया फियर, ग्रीड, फियर बोलते हैं ना, मार्केट ग्रीड और फियर होता है। तीसरा एक और इमोशन होता है मार्केट में, ग्रीड और फियर तो होता ही है, तीसरा एक और इमोशन होता है जो बंदे साइड लाइंस पे बैठे हैं, ये तीसरा इमोशन है। जो बंदे साइड लाइंस पे बैठे हैं उनको क्या, कौन सा इमोशन सताता है? ये जो बंदे हैं ये हर्ड मेंटेलिटी, जिसे बोलते हैं हर्ड इंस्टिंक्ट, वो फॉलो करते हैं। अब वो बोलते हैं कि भैया यहां पर देखो प्राइस गिरा नहीं, यहां प्राइस गिरा नहीं, यहां प्राइस गिरा नहीं, यहां प्राइस गिरा नहीं, इसका मतलब यहां प्राइस स्ट्रांग हो गया है और अब देखा प्राइस ऊपर जाने लग गया है, सब जन यहां कूदेंगे तो ये बंदा बोलेगा भैया now it is the time to buy, तो वो भी यहां कूद पड़ेगा बाय करने के लिए। ये तो तीन साइकोलॉजी मैंने आपको समझाई और तीन चीजें समझाई कि जो तीन तरह के प्लेयर्स यहां करेंगे। लेकिन जाने अनजाने में आप ये समझो कि वो इस लेवल पे कर रहे क्या है, वो इस लेवल पे क्या हो रहा है एक्चुअली, जाने अनजाने में इस लेवल पे क्या हो रहा है। ये तीनों बंदे जो ऑलरेडी लॉन्ग है, जो शॉर्ट हैं और जो साइड लाइंस पे बैठे हैं, ये तीनों बंदे ने, तीनों बंदों ने इस लेवल पे क्या किया, इस लेवल पे इन्होंने बहुत स्ट्रॉन्ग डिमांड क्रिएट कर दिया। इन्होंने डिमांड क्रिएट कर दिया इस स्टॉक का, और जहां डिमांड आ जाता है वहां से प्राइस ऊपर की तरफ जाती है। अब समझ में आने लग गया आपको कि डिमांड क्यों बनता है, कोई एरिया एज ए सपोर्ट क्यों काम आता है, कौन से प्लेयर्स जो हैं वो सपोर्ट को और सपोर्ट करते हैं स्ट्रांग बनने में। सर देखिए, सीख कर जो मजा है ना ट्रेड करने का, वो बहुत अलग है, बहुत बहुत अलग है। मैं आपको गारंटी के साथ बोल रहा हूं, एक बार सीखो और सीख कर ट्रेड करो, ट्रेडिंग जो है आपकी पूरी चेंज हो जाएगी, पूरी पूरी चेंज हो जाएगी। कभी भी देखिए टिप से, रिसर्च से, दूसरों के कॉल से पैसा नहीं बना है, नहीं बना है और नहीं बनेगा। अगर आपने, जैसे मैं बार बार बोलता हूं कि अगर आपने थोड़े समय के लिए, छोटे समय के लिए पैसा कमा भी लिया तो वो वापस आप मार्केट को दे दोगे, वापस आप मार्केट को दे दोगे, क्योंकि जब तक आप खुद दरिया में डुबकी नहीं मारोगे आपको गहराई का पता नहीं चलेगा, आपको गहराई का पता नहीं चलेगा।
तो सीखिए, सीख कर ट्रेड करिए, बहुत मजेदार चीज है ये। और खासकर ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आज के टाइम पे जहाँ हम जिस जगह पर हम खड़े हैं, वहाँ पर अगर आप एक सोर्स ऑफ इनकम पे डिपेंडेंट है, आप सोच रहे हैं मेरी नौकरी है अच्छी चल रही है, अच्छा कट रहा है, मेरा बिजनेस है अच्छा चल रहा है, अच्छा कट रहा है, राइट, तो अभी मुझे दरकार नहीं है, अभी मुझे जरूरत नहीं है, ऐसा मत सोचना कभी भी। आप बहुत लोग सोचते हैं कि बाद में सीख लेंगे, रिटायरमेंट के बाद सीख लेंगे या थोड़े दिन बाद सीख लेंगे, ऐसा मत सोचना। Now it is the right time. आज अगर आपको सरवाइव करना है, आज के समय हेड टू हेड चलना है, समय के साथ, एक सोर्स इनकम का कुछ काम नहीं आने वाला। पैरेलल सोर्स चाहिए, चाहिए ही चाहिए। और मेरे ख्याल से स्टॉक मार्केट जो है वो आपको इंडिया में अभी आने वाले 50 साल इंडिया का है, और आप अगर इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर सकते हो सही तरीके से सीख कर, सही तरीके से अप्लाई कर कर, तो आप आने वाले समय पे एकदम हेड्सअप रहेंगे। आगे बढ़ते हैं अपने टॉपिक के पास। अब यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस में भी सेम कहानी है। आइए इसको भी समझते हैं कि रेजिस्टेंस में क्या हो रहा है। रेजिस्टेंस में क्या हो रहा है, जब प्राइस यहाँ रेजिस्टेंस पे आई तो जो बंदे ने नीचे खरीदे थे, जो बंदे जो नीचे खरीद रहे थे, उनको अब लगा कि ये जो है प्राइस और वैल्यू के हिसाब से प्राइस जो है वैल्यूएशन के पार हो गई है, अब उनको निकल जाना चाहिए, या उन्हें पता लगा कि नहीं अब, अब कंपनी में वो मजा नहीं रहा, उन्हें निकल जाना चाहिए। तो वो जो मार्केट मेकर भैया है या मिस्टर गोगो भैया है, वो यहाँ पर सेल करेंगे, वो धीरे धीरे यहाँ पर सेल करेंगे। जैसे ही वो सेल करेंगे बहुत सारे शॉर्ट सेलर भी आ जाएँगे भाई, बहुत सारे शॉर्ट सेलर भी आ जाएँगे। ये सेल करेंगे तो कोई ना कोई बाई करेगा, है ना। अब क्या होगा, यहाँ पर जो आप देखोगे लॉन्ग्स जो है वो नर्वस हो जाएँगे। क्यों हो जाएँगे भाई? यहाँ पर प्राइस, यहाँ पर, यहाँ तक तो प्राइस अच्छा हाई राइज बना के चल रही थी, अब अचानक में यहाँ क्या हुआ कि प्राइस हाई राइज नहीं बना पा रही है। तो ये जो लॉन्ग वाले बंदे हैं इनमें क्या आ जाएगा, इनमें आ जाएगा फियर। अब वो वहाँ पर उनको ग्रीड आया था, अब उनके जहन में आ गया फियर, ये डर जाएँगे। अब ये क्या करेंगे, ये सोचेंगे नहीं भैया प्रॉफिट बुक कर लो, नहीं तो ये जो इतनी मेहनत मुशक्कत से यहाँ तक आए हैं ये पूरा नुकसान हो जाएगा। तो ये क्या करेंगे, अपनी प्रॉफिट को बुक करेंगे। तो ये क्या करेंगे, ये करेंगे सेल।
यहां पर ऑलरेडी जिसने शॉर्ट किया है, ऐसे बहुत बंदे हैं जिसने शॉर्ट किया है, ऐसा बहुत बंदा होता है जो बोलता है नहीं अभी निकाल दो या इसको शॉर्ट करो बाद में हम इसको वापस नीचे लेंगे। जब ये प्राइस वापस रीटेस्ट करेगी और ये वापस ऊपर नहीं जा पाएगी तो ये जो बंदा जिसने शॉर्ट किया है इसको क्या आ जाएगा, ग्रीड, कॉन्फिडेंस आ जाएगा, ग्रीड आ जाएगा। ये क्या करेगा, वापस यहां पर सेल मारेगा, यहां पर ये वापस सेलिंग करेगी, यहां भी बोलेगा भाई थोड़ा और बेच देते हैं, मजा मिलेगा, नीचे जाएगा और मजा मिलेगा, तो ये और यहां बेचता है। भाई ये दोनों को देखकर बैठे बैठे ये जो बंदा साइडलाइन पे बैठा हुआ है, जो बंदा साइडलाइन पे बैठा हुआ है यहां पर, ये क्या करेगा, ये देखेगा कि भाई यहां पर सेलर आ गए हैं, प्राइस नहीं जा रहा है, तो अब मैं क्या करूं, फाइनली मैं भी यहां जंप मारता हूं, ये सेल करेगा। तो इसे होता, इसे कहते हैं हर्ड इंस्टिंक्ट। भाई सेल करना शुरू करेगा ये भी। तो यहां पर देखिए जाने अनजाने में क्या हो रहा है, बहुत सारा सेलिंग प्रेशर यहां पर जनरेट हो रहा है, बहुत सारा सेलिंग प्रेशर यहां जनरेट हो रहा है और प्राइस इस सेलिंग प्रेशर को नहीं सह सकती है। फाइनली ये सप्लाई एरिया बन जाता है, यहां पर सप्लाई आ जाती है और प्राइस नीचे की तरफ चली जाती है। तो एंकर पॉइंट जो था, ये एंकर पॉइंट था या ये एंकर पॉइंट था, और इस एंकर पॉइंट को आप आगे एक्सटेंड करते हो तो यही रेजिस्टेंस बनता है। तो हम इसे एंकर पॉइंट बोलेंगे और इसे जब हम आगे एक्सटेंड करते हैं तो यही एरिया जो है वो रेजिस्टेंस का काम करता है। एंकर पॉइंट क्यों बनता है, क्यों रेजिस्टेंस होता है, अब हमें यह समझ में आ गया। अब हमारा काम है इस एंकर पॉइंट को रिकॉग्नाइज करने का। पहले जरूरी होता है कि हम समझे हो रहा क्या है और उसके बाद उसको पहचानने की कोशिश करें। तो अगर आपको पहले समझ में ही नहीं आएगा कि क्या हो रहा है तो क्या पहचानेंगे। तो देखिए, support and resistance are perfect examples of human emotions and behaviours in the stock. Stock market are driven by human emotions, human behaviour, और स्टॉक मार्केट जो होता है वो एक परफेक्ट एग्जांपल होता है। देखिए यहां पर उसका इमोशन, ये वाला इमोशन, उसका फियर जो डरता है, उसका ग्रीड और उसका हर्ड इंस्टिंक्ट, तीनों हम लोगों ने डिस्कस कर लिया कि कहां पर वो, आ, कहां पर वो डर गया, कहां पर उसे लालच आ गया, कहां पर वो हर्ड इंस्टिंक्ट को फॉलो कर रहा है। तो अब ये तीन इमोशंस ही हैं और ये तीन इमोशंस को किस तरह से support and resistance का जब गेम होता है, किस तरह से एंकर पॉइंट जब बनती है, क्यों support and resistance पे ये इमोशंस उभर के आती है, ये हमें पता चल गया।
देखिए सेम चीज, फियर जिन्होंने लॉन्ग किया था वो डर गए, ग्रीड जिन्होंने शॉर्ट किया था वो वापस शॉर्ट करने की सोच रहे हैं, उसे ग्रीड कहा जाता है। ये फियर, ये ग्रीड और ये बंदा जो हर्ड इंस्टिंक्ट फॉलो करेगा, यहां पर शॉर्ट सेलर, यहां पर शॉर्ट सेलर को फॉलो करेगा, हर्ड इंस्टिंक्ट को फॉलो करेगा। तो तीनों इमोशंस जुड़ के रेजिस्टेंस पे काम कर रहे हैं, तीनों इमोशंस जुड़ के सपोर्ट पे काम कर रहे हैं। अब दिक्कत यह आती है, जैसे मैंने आपको कहा कि दिक्कत यह है कि most of us fail to identify and draw the correct area of support and resistance. हम लोगों में, हम जनरली हमें दिक्कत यहां पर आती है कि जो Anchor Point होता है उसको हम समझ नहीं पाते हैं ठीक से, हम उसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं। और अगर हम उस Anchor Point को आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं तो हम support and resistance को भी ठीक से ड्रॉ नहीं कर पाएंगे, हम support and resistance को भी ठीक से नहीं आइडेंटिफाई कर पाएंगे। तो बहुत जरूरी है कि Anchor Point को पहले सही तरीके से आइडेंटिफाई करें। तो anchor points and trades to identify correct support and resistance. Anchor point ही आपको समझना है, और अगर आप Anchor Point को ठीक से समझ जाते हो, अगर आप Anchor Point को ठीक से समझ जाते हो तो वहां से आप support and resistance को ठीक से आइडेंटिफाई कर पाओगे। तो main thing is identifying the anchor point. Friend, जैसे कि मैंने आपको कहा, आगे बढ़े उससे पहले, जैसे कि मैंने आपको कहा कि सीखना बहुत जरूरी है। सीख कर ट्रेड करते हो तो जैसे मैंने आपको कहा कि अलग मजा है, एक अलग अंडरस्टैंडिंग आपको। तो फ्रेंड्स आगे बढ़े उससे पहले आ, मैं आप, हमारा एक प्रोग्राम है मेंटरशिप प्रोग्राम, जिसे हम Master Trader Program बोलते हैं, उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा मैं आपके साथ करना चाहता हूँ। ये स्टॉक क्लब है और इस स्टॉक क्लब के प्लेटफॉर्म के थ्रू वो प्रोग्राम हम डिलीवर करते हैं। तो जैसे मैंने आपको कहा कि सीख कर अगर आप ट्रेड करो तो एक अलग मजा है, सीख कर ट्रेड करने का एक अलग जज्बा है, एक अलग चस्का है। और एक बार आपको वो चस्का लग गया, वो आपका स्वाद आ गया ना, तो मैं आपको लिख कर देता हूं, आपकी जो ट्रेडिंग है वो पूरी टर्न हो जाएगी, पूरी बदल जाएगी और आप पूरा एक नया रूप देखोगे अपनी ट्रेडिंग में, अपने प्रॉफिट लॉस अकाउंट में। और ये हम अपने स्टूडेंट्स के साथ प्रूव कर चुके हैं जो हमारे साथ हैं। तो उनका नुकसान होना बंद होता है सबसे पहले तो, और एक बार आपका नुकसान होना बंद होता है तो आपको कॉन्फिडेंस आता है, और फिर वो जो नुकसान जो होता है बंद हुआ हुआ वो धीरे धीरे प्रॉफिट में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये हमारा प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू हम आपको ये प्रोग्राम जो है वो डिलीवर करते हैं, Master Trader Program। ये हमारा मास्टर ट्रेडर मेंटरशिप का प्रोग्राम है। ये ये जनरली एक क्लोज प्लेटफॉर्म है जो हमारे मेंटीज हैं मास्टर ट्रेडर के, उनके लिए ही है। तो यहाँ पर इन सब मेन्यूज के थ्रू हम हैंड होल्डिंग करते हैं। देखिए डिस्कशन होती है इंडेक्सेस के बारे में, स्टॉक के एनालिसिस, स्टॉक्स के बारे में डिस्कशन होती है, कमोडिटीज के बारे में डिस्कशन होती है, सेक्टर एनालिसिस के बारे में होता है, क्रिप्टोज के बारे में होता है, ग्लोबल मार्केट्स के बारे में होता है, ट्रेड बुक जो ट्रेड बहुत अच्छे हैं जिनमें अच्छा सेटअप होता है, वो ट्रेड यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं। हमारी मीटिंग होती है फोर्टनाइटली, बार बार आपको रिवीजन कराता हूं मैं, बहुत बार कॉन्सेप्ट बार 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 रिवीजन होता है। तो हमारा ये रिवीजन कैप्सूल जो हम बार बार यहाँ वीडियो बना के आपके लिए डालते हैं, हमारा हमारे जितने भी स्कैनर्स हैं, हम जो स्कैन यूज करते हैं, एक दिन में हम 700-800 स्टॉक्स को देखते हैं, देखकर हम स्कैनर यूज करते हैं, तो सारे स्कैनर यहाँ पर आपके साथ शेयर्ड है। और हमारा वॉच लिस्ट आपके पास हर एक दिन पहुंच जाता है कि ये ये वो स्टॉक है जिनको हम वॉच कर रहे हैं, तो वो आपके पास पहुंच जाता है। और मेरे ख्याल से इस तरह का प्लेटफॉर्म फ्रेंड्स, इस तरह का एजुकेशन का प्लेटफॉर्म इंडिया में तो कहीं नहीं है, अभी तक तो नहीं आया है। ग्लोबली भी बहुत कम जन इस तरह की प्लेटफॉर्म पे आपको जो है एक स्टडी, एक एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, प्रीमियम है। तो अगर आप इच्छुक है, अगर आप सही में एक पैरेलल इनकम जिसे हम बोल रहे हैं, पैरेलल इनकम आपके करंट बिजनेस के जो इनकम है या आपके करंट प्रोफेशन की जो इनकम है या आपके करंट सैलरी सैलरी जो है उसके हेड टू हेड एक पैरेलल इनकम, एक पैरेलल फ्लो चाहते हो, then you can please consider this program. Otherwise नहीं, अगर आप चाहते हो कि नहीं जैसा चल रहा है वैसा ही ठीक है, कभी कमाएंगे कभी खोएंगे और बाद में दस साल बाद देखेंगे कि कुछ नहीं हुआ, वही बराबर हो गया, जहां से चालू किए थे वहीं पर आकर रुक गए घूम फिर के, then all right, जो आप कर रहे हैं वैसा करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम लाइफ चंगा, कोई दिक्कत नहीं है। उसके अलावा हमारा ये शॉर्ट प्रोग्राम भी है, जो बहुत सारे शॉर्ट्स प्रोग्राम, छोटे छोटे प्रोग्राम हम लोगों ने इंट्रोड्यूस करके रखे हैं। ये भी बहुत ज्यादा इफेक्टिव प्रोग्राम है। ये जो सीपैट है, कॉम्प्रिहेंसिव price action टेक्निक, ये वन ऑफ द हमारा मोस्ट सॉर्टेड प्रोग्राम है। बहुत लोगों ने इस प्रोग्राम को सब्सक्राइब किया और ये ये सब प्रोग्राम करके उन्हें आइडिया लग जाता है कि हम किस लेवल की बात करते हैं और किस लेवल पे हम किस डेप्थ में जाते हैं, और उसके बाद वो हमारे मास्टर ट्रेडर में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए, ये जो प्रोग्राम है ये सब ऑलरेडी हमारे मास्टर ट्रेडर में इंक्लूडेड है, लेकिन आप अगर अलग से ये सब प्रोग्राम करना चाहो तो सीपैट एक हमारा price action के ऊपर डिटेल्ड प्रोग्राम है। इंट्राडे ट्रेडिंग, स्विंग ट्रेडिंग के ऊपर डिटेल प्रोग्राम है, जहां पर हम लोगों ने दो तीन सिस्टम डिस्कस किए हैं, बहुत डेप्थ में ये दो तीन सिस्टम डिस्कस किए हैं। तो ये प्रोग्राम अगर आप इंट्राडे करते हो, अगर आप स्विंग ट्रेड करते हो, तो ये प्रोग्राम आप एक बार जरूर कंसिडर करिएगा। एकदम सिस्टमैटिक तरीके से किस तरह से स्टॉक सिलेक्शन करनी है, कहाँ एंट्री करनी है, कहाँ एग्जिट करनी है, क्या पोजीशन साइज होनी चाहिए, सब चीज हम लोगों ने डिस्कस किया है। और ये वीएसए जो होता है, वॉल्यूम स्प्रेड एनालिसिस, ये भी एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। हम सब जानते हैं कि प्राइस और वॉल्यूम को कैसे मिलाकर काम करना चाहिए। तो ये वीएसए प्रोग्राम भी आप अगर चाहो तो ले सकते हो। आ, मैं तो आपको कहूंगा कि वीएसए, इंट्राडे और ये सीपैट एक बार ट्राई करो और उसके बाद आपको इस चीज का अंदाजा हो जाएगा कि मास्टर मास्टर ट्रेडर किस लेवल का प्रोग्राम हो सकता है, राइट। और ये सब प्रोग्राम ऑलरेडी हमारे मास्टर ट्रेडर में इंक्लूडेड होते हैं। बॉलिंजर बैंड अगर आप चाहो तो बॉलिंजर बैंड भी छोटा प्रोग्राम है, लेकिन बॉलिंजर बैंड को इन डेप्थ हम लोगों ने समझाने की कोशिश की है। तो ये हमारा छोटा प्रोग्राम है। If you want you can visit our website pro R S I dot com और ये शॉर्ट कोर्सेज में अगर आप आओगे तो आपको ये सब छोटे प्रोग्राम दिखेंगे और ये हमारा मेंटरशिप यहीं पर है, तो आप वहां पर जाके हमारे मेंटरशिप को भी चेकआउट कर सकते हो।
देखिए ये रिजल्ट्स हैं, आ, ये पिछले वीक के रिजल्ट मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ। तो ये हमारे स्टूडेंट्स जो भेजते रहते हैं कि सर आपके वजह से आ, और आपके हेल्प से ये हुआ। देखिए मेरे हेल्प से कुछ नहीं है, इन्होंने खुद मेहनत की है, ये इनका खुद का रिजल्ट है। अगर ये नहीं मेहनत करते तो उनको कुछ मिलता नहीं, तो ये उनका खुद का रिजल्ट है, इनका उनका खुद का आउटकम है जो वो करते हैं। तो ये हमें ये भी प्रेजेंट करने में बहुत गर्व होता है, बहुत अच्छा लगता है कि ये हमारे मेंटीज कुछ कर रहे हैं, तो we also feel very proud. और इसीलिए हम आपको दिखाते हैं कि देखिए किस तरह से लोग ट्रेड करते हैं। और एक या दो ट्रेड भी आपका सही लग जाता है ना हमारे मेथड से, तो आपने जितनी फीस मेंटरशिप की पे की है ना वो आपको निकल जाती है एकदम आराम से। तो अब हम आ जाते हैं Anchor Point खोजने की क्वेस्ट में कि Anchor Point हम कैसे खोजे और वो Anchor Point आ, क्या होता है, किस तरह से Anchor Point हमें खोजना है। जो क्योंकि हम देखा कि Anchor Point ही मेन होता है। तो अब हम कुछ एक एक कैरेक्टर देखेंगे प्राइस का जहां पर हम Anchor Point बना सकते हैं। तो सबसे पहला कैरेक्टर होता है स्विंग ऑफ अ मूव। भाई कोई भी मूव आती है तो वो एक स्विंग क्रिएट करती है, तो ये जो स्विंग है इसको हम Anchor Point की तरह चूज करेंगे। तो कौन सा स्विंग लेना है आइए देखते हैं। तो यहां पर देखिए प्राइस यहां से सीधा नीचे आई और इस जगह पर आकर, इस जगह पर आकर प्राइस मुड़ी, इस जगह पर आकर प्राइस मुड़ी। तो ये एक पूरा स्विंग है और ये जो है वो स्विंग का एंड है। यहां पर प्राइस आके मुड़ी, तो ये जो स्विंग है, ये जो लेवल है, इसे हम Anchor Point की तरह इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि यहां पर अचानक में this was the first place, ये पहला जगह था जहां पर आकर प्राइस मुड़ गई। यहां से प्राइस पहली बार मुड़ी, यहां से प्राइस अचानक में मुड़ी, तो यहां पर फर्स्ट लेवल ऑफ बाइंग यहां पर आई। पहली बाइंग अगर आपको पता, आप अगर सीधा सीधा अगर आप, अ, अ, चार्ट पे देखें और आपको लगे यही पहला लेवल है, यही पहला पॉइंट है जहां से स्टॉक मुड़ गया, गिरावट जो गिर रही थी प्राइस वो यहां पर ठहर गई, यहां पर रुक गई, तो यही आपका Anchor Point है। बहुत प्रोनाउंस्ड और बहुत आपको आराम से दिख जाएगा। अब ये आपका Anchor Point होगा, एक बहुत क्लीन स्विंग जो होगा वो आगे सपोर्ट की तरह काम करेगा। तो पहले एंड ऑफ अ स्विंग, एक स्विंग का एंड या तो नीचे की तरफ या तो ऊपर की तरफ, कहीं पर भी आपको मार्क करना है जहां से प्राइस टर्न करती है, तो that will be the anchor point. ये Anchor Point हो सकता है, ये Anchor Point का एक कैरेक्टर है। जब प्राइस जहां से मुड़ती है तो that is called the anchor point, तो उसको Anchor Point बुलाते हैं। अब यहां पर देखिए क्या हुआ, बार बार सबसे पहले यहां प्राइस ऊपर गई और इस जगह पर रुकी, तो ये एक Anchor Point हो गया क्योंकि प्राइस जो है यहां से मुड़ी। फिर उसके बाद देखिए नीचे आकर इस जगह पर प्राइस जो है वो गिरना बंद होती है, तो ये एक Anchor Point हो गई। अब यहाँ पर देखिए ये जो है किस तरह, देखिए मैंने आपको कहा कि अगर यहाँ पर बाइंग की है, अगर किसी बंदे ने यहाँ पर, बड़े बंदे ने यहाँ पर अगर बाई किया है तो उसकी टेंडेंसी रहेगी कि इस लेवल के नीचे, अब इस लेवल से ज्यादा नीचे स्टॉक नहीं जाए। तो यहाँ पर देखिए क्या होता है कि वापस जब प्राइस इस लेवल पे आती है तो थोड़ा सा नीचे जाती है, ज्यादा ज्यादा नीचे नहीं जाती है। देखिए ज्यादा नीचे नहीं जाती है। ये देखिए ये बार बार जो है, ये जो लेवल है ये सपोर्ट की तरह काम कर रहा है, तो ये Anchor Point होता है। अब यहाँ पर आप देखो प्राइस जब ऊपर जा रही है, प्राइस जब ऊपर जा रही है तो यहाँ पर ये स्विंग यहाँ खत्म होती है, राइट, ये स्विंग यहाँ खत्म होती है। और यहाँ पर देखिए वापस जब प्राइस ऊपर की तरफ आ रही है तो ये स्विंग नहीं टूट पा रही है। इसका मतलब यहाँ सप्लाई है, जिसने बड़े प्लेयर ने यहाँ पर बेचा है वो नहीं चाहता है कि प्राइस इसके ऊपर जाए, तो ये Anchor Point हो गया, प्राइस फिर नीचे आती है। फिर देखिए यहाँ पर प्राइस ने वापस एक फ्रेश स्विंग स्विंग बनाया, तो ये भी यहाँ पर फिर नेक्स्ट सप्लाई एरिया आ गया। अब यहाँ पर देखिए यहाँ से प्राइस नीचे ऊपर नहीं जा रही है, तो ये एक Anchor Point हो गया। तो एक लेवल पे बहुत सारे Anchor Point होते हैं, लेकिन अब प्रॉब्लम यह है कि हम क्या करते हैं ना, जनरली मैंने बहुत जन को देखा है कि क्या करेंगे कि स्विंग नहीं लेंगे, प्रोनाउंस्ड स्विंग चाहिए जहाँ से प्राइस मुड़ती है, simple as simple as that. ऐसी प्रोनाउंस्ड स्विंग चाहिए जहाँ से प्राइस मुड़ रही है, राइट। बहुत लोग देखेंगे यहाँ पर उठाया, इधर में इसे उठा के यहाँ पर मार्क कर दिया, या यहाँ पर लिया, कुछ कहीं पर भी रैंडमली जहाँ दो तीन जगह प्राइस दिखी वहाँ पर आया, वहाँ पर लेके इधर में मार्क। ये भाई ये support and resistance नहीं है, स्विंग है। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट हुआ है, यहाँ पर सप्लाई आई है, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट हुआ है, यहाँ से प्राइस मुड़ी है, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट हुआ है, इसीलिए प्रोनाउंस्ड स्विंग, जो स्विंग एकदम साफ साफ आपको दिखे वो स्विंग हमें लेना है, तो वो Anchor Point की तरह काम करेगा। दूसरा होता है कि एक लेवल से अगर बार बार रिजेक्शंस आ रही है, एक लेवल से प्राइस बार बार रिजेक्ट हो रही है, तो वो लेवल जो है एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल की तरह काम करेगा और वो Anchor Point होगा। तो यहाँ पर देखिए स्विंग हाई, प्राइस यहाँ ऊपर जाने के बाद, प्राइस यहाँ पर ऊपर जाने के बाद एक ही लेवल से बार बार रिजेक्ट हो रही थी, एक ही जोन से बार बार रिजेक्ट हो रही थी, और प्राइस जो है इस स्विंग और इस जोन को तोड़ नहीं पा रही थी। इसका मतलब यहाँ पर बहुत सप्लाई है, यहाँ पर बहुत सप्लाई है, यहाँ पर बहुत सारे सेलर है, और ये जो है फाइनली एक रेजिस्टेंस बन गया। तो ये एक इंपॉर्टेंट एंकर हो गया। तो हम लोगों को दो चीज मिली यहाँ पर, एक तो पहले स्विंग हाई मिल गया, भाई यहाँ पर स्विंग हाई मिला ना, ये ये स्विंग हाई मिल गया तो ये तो एंकर हो गया, एंकर पॉइंट। अब ये एंकर पॉइंट इतना स्ट्रांग है कि बार बार प्राइस यहाँ पर रिजेक्ट हो रही है, तो ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो गया मेरे भाई, ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो गया। तो इसको एज ए रेजिस्टेंस ट्रीट करो, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत स्ट्रांग रेजिस्टेंस हो गया। नेक्स्ट यहां पर देखिए वैसे सप्लाई, वैसे ही सपोर्ट काम करता है। अब यहां पर देखिए प्राइस जो है बार बार यहां पर इसके नीचे नहीं जा रही है, बार बार प्राइस इस जगह पर आती है तो प्राइस रुक जाती है, तो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो गया। इस एरिया को हम इंपॉर्टेंट सपोर्ट कहेंगे। There are multiple rejection जो फेलियर हो रही है, रिजेक्शन फेलियर हो रही है यहां पर मल्टीपल टाइम्स, तो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो गया। तो ये is an important support, that was an important resistance. Look for rejection, rejection failure एक जगह पर मल्टीपल टाइम्स। तीसरा होता है look for clutter free levels. देखिए एक चीज आ, मैं हमेशा बहुत जब मैं चार्ट्स देखता हूं सोशल मीडिया पे, और कई बार हमारे जो मेंटीज होते हैं वो भी चार्ट भेजते हैं हमें, तो मैं उनको हमेशा एक चीज कहता हूं कि भाई हमेशा क्लटर फ्री लेवल्स देखो, कोई भाई झोल जाल झमेले के अंदर मत जाओ, राइट, बिना मतलब कबाब में हड्डी बन गए वो सब मत करो। एकदम क्लैरिटी होना चाहिए, एकदम क्लटर फ्री होना चाहिए, चार्ट्स कंफ्यूज नहीं दिखनी चाहिए। अगर आप कंफ्यूजन में घुसोगे तो आप कंफ्यूजन में फंसोगे। क्लियरिटी में जाइए, एकदम क्लियर चार्ट्स होने चाहिए, एकदम साफ साफ, और एक बार में वो ऐसा चार्ट होना चाहिए कि एक बार में आपको वो चार्ट पसंद हो जाए, एक नजर में पसंद हो जाए, आपको मेहनत नहीं करनी पड़ रही हो वो स्विंग पॉइंट या एंकर पॉइंट ढूंढने में। अगर आप मेहनत कर रहे हो ना, ये स्विंग पॉइंट ये हो सकता है, नहीं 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 ये भी हो सकता है, नहीं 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 शायद ये होगा, तो अगर वो आपको मेहनत कर रहे हो, अगर आप एफर्ट डाल रहे हो, जबरदस्ती आप पुश कर रहे हो स्विंग पॉइंट ढूंढने में, एंकर पॉइंट ढूंढने में, तो वो गलत जगह पे हो आप, गलत चार्ट पे हो या गलत टाइम फ्रेम पे हो, उसको छोड़ दो, आगे निकलो, उसको छोड़ दो, आगे निकलो। तो यहां पर देखिए क्लटर, यहां पर देखिए क्या है, इधर भी मैंने मार्क कर दिया, इधर भी मार्क कर दिया, इधर भी मार्क कर दिया, इधर भी मार्क कर दिया, कुछ ऑब्वियस दिख रहा ही नहीं है। फिर यहां पर प्राइस आएगा तो आप बोलोगे रेजिस्टेंस के पास है, यहां टूटेगा नहीं, नहीं रेजिस्टेंस थोड़ा सा ऊपर है, फिर ऊपर गया नहीं, नहीं रेजिस्टेंस थोड़ा सा और ऊपर है, ये ये एंकर पॉइंट, फिर ऊपर गया नहीं, नहीं रेजिस्टेंस तो यहां पर। अरे भैया क्यों इस झोल झाल में आ गए, इस, इस जगह क्यों पड़े हो? यहाँ बहुत सारी लड़ाई झगड़े क्लटर हो रही है, कढ़ी बन रही है, खिचड़ी जिसे बोलते हैं ना खिचड़ी बिगाड़, यहां पर वो हो रही है, छोड़ दो, लुक फॉर क्लैरिटी, सफाई जाओ। लुक एट दिस, बहुत प्रोनाउंस्ड है लेवल, आराम से समझ में आ रहा है। देखिए आपकी आंखों को शोभा देगा चार्ट जो है, आपकी आंखों को भाएगा, आराम से समझ में आ रहा है, लेवल्स बहुत प्रोनाउंस्ड है, कुछ क्लटर नहीं है, कुछ झमेला नहीं है। ये स्विंग हाई बना, यहां पर रेजिस्टेंस खा रहा है, यहां पर वो रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है, यहां पर आगे भी रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है।
क्लैरिटी है, चार्ट बोल रहा है कि ये रेजिस्टेंस है, आप नहीं बोल रहे हो चार्ट को, आपको फोर्स नहीं करना है, चार्ट आपको बोलेगा कि भैया यहां पर रेजिस्टेंस है, आप देख लीजिए। तो प्रोनाउंस होनी चाहिए, लेवल साफ होनी चाहिए, आपको ज्यादा दिमाग ज्यादा मेहनत नहीं करनी है ढूंढने में। उस तरह के चार्ट्स को देखो। फ्रेंड्स, अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए, ये हमारा प्रेजेंटेशन चाहिए, तो आपको थोड़ी सा मेहनत करना पड़ेगा। Nine seven four eight one seven double three double three ये हमारा नंबर है। आपको क्या करना है कि ये जो हमारा वीडियो है, आप अपने सर्कल में, चाहे व्हाट्सएप में, चाहे टेलीग्राम में, चाहे फेसबुक में, चाहे ट्विटर में, चाहे लिंक्डइन में, आप हमारा वीडियो शेयर कर दीजिए। शेयर करके एक स्क्रीनशॉट हमें इस नंबर पे भेज दीजिए कि भाई सर जी हमने आपका वीडियो शेयर कर दिया, अपने ग्रुप में शेयर कर दिया, तो हम आपको ये पीडीएफ तुरंत भेज देंगे। हमारा बंदा जो ये नंबर यूज करता है वो आपको पीडीएफ, ये वाला पीडीएफ तुरंत भेज देगा, ये वाला प्रेजेंटेशन तुरंत भेज देगा। आप इसको अपने रेफरेंस के लिए रखिए और आराम से बार-बार स्टडी करिए। सारे चार्ट्स वगैरह सब वैसे ही अटैच हैं, आपको बहुत सुविधा होगी। तो आप थोड़ा सा हमारे लिए करिए ये मेहनत, राइट। वैसे तो आप बहुत प्यार दे ही रहे हैं, thank you उसके लिए। तो अब है सिग्निफिकेंट रिवर्सल और मूव। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आप समझिए, मैं आपको एक एक चीज करके ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि हमें, हम ये चीजें मिस कर जाते हैं। support रेजिस्टेंस जब भी हम मार्क करते हैं, Anchor Point जब भी हम मार्क करते हैं, हम ये चीजों को ध्यान ही नहीं देते, जाए लेके कहीं से भी लाइन खींचना शुरू कर दे, वैसे नहीं होता सर। तो अब सिग्निफिकेंट रिवर्सल या मूव मतलब कि इस लेवल से, एक लेवल से, ऐसा लेवल से बहुत फास्ट मूव आया है। अब यहां पर आप देखिए कि यहां पर एक बहुत स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन हम लोगों को मिला, यहां पर एक बहुत स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मिला और उसके बाद यहां से मूव जो है बहुत फास्ट नीचे की तरफ गई। तो ये वाला जो लेवल है, ये वाला जो लेवल है एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के तरह काम करेगा। ये Anchor Point है, किसी ने बेचा है, बहुत जबरदस्त बेचा है और ऐसा बेचा कि सबको फंसा दिया। ये वाला लेवल जो है Anchor Point की तरह काम करेगा। देखिए यहां पर फ्यूचर में भी, फ्यूचर में भी, तो इस लेवल को एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल माना जाता है, जहां पर प्राइस टक्कर खा के बहुत स्पीड में आती है, रिजेक्शन बहुत सॉलिड होता है और वहां से मूव बहुत अच्छी, बहुत जबरदस्त मूव नीचे की तरफ गिरती है, उसे हम बोलते हैं। देखिए यहां पर इंटेंसिटी देखिए मूव की, राइट। यहां पर देखिए प्राइस आया, बहुत स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मिला, बहुत स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मिला। उसके बाद देखिए यहां पर ये देखिए इंटेंसिटी क्या जबरदस्त, बड़े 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 एकदम रेड कैंडल, इतनी जबरदस्त इंटेंसिटी के साथ प्राइस गिरी है। यहां पर ये एक स्ट्रॉन्ग सप्लाई, बहुत भयंकर सप्लाई वाले बैठे हुए हैं, वो एकदम डट के बैठे हैं कि इससे तो छोड़ना ही है, इस स्टॉक को तो पूरी तरह से एकदम कर देना है। तो यहाँ पर देखिए किस तरह से प्राइस गिरा। अब वहाँ पर देखिए वापस जब प्राइस यहाँ पर आता है, you can see the result क्या गिरता है। तो प्राइस रिजेक्शन की इंटेंसिटी किस इस इस लेवल से प्राइस किस स्पीड में गिर रही है वो डिसाइड करती है एंकर पॉइंट। और जितनी इंटेंसिटी के साथ प्राइस गिरती है, जितनी स्पीड के साथ प्राइस गिरती है, वहाँ पर वो एक इंपॉर्टेंट एंकर पॉइंट होता है, वो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पॉइंट होता है। उसी तरह से सपोर्ट में भी सेम होता है। अगर सपोर्ट में कोई प्राइस आके बहुत शार्पली अगर ऊपर की तरफ टर्न करती है तो इसका मतलब वो बहुत एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पॉइंट है और ये एक्सपेक्टेड होता है कि प्राइस वहाँ पर वापस आएगी तो बहुत शार्पली वापस ऊपर की तरफ टर्न करेगी, क्योंकि वहाँ पर बहुत सॉलिड बाइंग प्रेशर है। दूसरा, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला पॉइंट तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि पोलैरिटी कैरेक्टर होना चाहिए। पोलैरिटी कैरेक्टर, इसका मतलब कि एक लेवल जो पहले सपोर्ट के तरह इस्तेमाल हुआ, पहले रेजिस्टेंस की तरह हुआ और अब सपोर्ट की तरह काम कर रहा है, तो this is a very important. या जस्ट द ऑपोजिट कि पहले वो लेवल सपोर्ट की तरह काम कर रहा था, अब वो रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एंकर पॉइंट होता है और ये फ्यूचर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट सॉलिड सपोर्ट या रेजिस्टेंस का काम करता है। बहुत अच्छा है ये लेवल, ये वाला लेवल मेरा फेवरेट लेवल है, ये वाला लेवल मेरा फेवरेट लेवल है, क्योंकि ये भाई दोगलापन जिसे बोलते हैं ना कि दोगलापन है, ये दोगलापन है। ये सपोर्ट की तरह काम कर रहा था, अचानक में रेजिस्टेंस बन गया, और रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, अचानक में सपोर्ट बन गया, तो ये इसका दोगलापन है, राइट। तो यहाँ पर देखिए अभी इसका दोगलापन उतारते हैं। पर देखिए ये जो लेवल था, ये लेवल जो है पहले रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, ये जो रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, फिर अचानक में ये लेवल जो है वो सपोर्ट की तरह काम करने लग गया। तो ये एक इंपॉर्टेंट एंकर पॉइंट है, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल होगा, आगे जाकर ये बहुत अच्छा काम करेगा। तो इस लेवल को तो आप पक्का समझ के रखिएगा, रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट, इसे बोलते हैं दोगलापन, राइट। अब देखिए आगे यहाँ पर भी ये पहले देखिए रेजिस्टेंस सपोर्ट का काम कर रहा था, अब ये रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, तो ये एक इंपॉर्टेंट एंकर पॉइंट होगा, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट या रेजिस्टेंस पॉइंट होगा। आप जाकर चार्ट्स पे ट्राई करिएगा कि किस तरह से ये फ्यूचर में जाकर एक इंपॉर्टेंट लेवल हुआ है और किस तरह से ये फ्यूचर में जाकर इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस या सपोर्ट का काम करता है। तो ये बहुत one of the most important support या रेजिस्टेंस पॉइंट है, ये एंकर पॉइंट। यहाँ पर देखिए हुआ क्या एक्चुअली, यहाँ पर जैसे बोलते हैं ना कि दुनिया पलट गई, अरमान पलट गए, सब वो जो वो जो मीम है एक, तो ये यहाँ पर वो हुआ भैया, यहाँ पर अचानक में सपोर्ट था, यहाँ पर सारे बायर्स खड़े थे, अचानक में ऐसा क्या हुआ कि यहाँ पर सब सेलर बन गए भैया, यहाँ पर सभी सेलर बन गए। तो ये जो है यहाँ सब पलट गया, सब बदल गया, राइट। तो यहाँ पर ये हुआ, तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल हो गया, इंपॉर्टेंट एंकर पॉइंट हो गया। यहाँ पर जितने बायर्स थे, देखिए ये बायर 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 बायर, अचानक में इन्होंने अपना ग्रुप चेंज कर लिया और ये सेलर बन गए। तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल हो गया, ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है। और ये क्योंकि यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ है, ऐसा क्या हुआ जो ये सारे बायर्स यहाँ सेलर बन गए? ऐसा कुछ तो हुआ है इस कंपनी के साथ, ऐसी कुछ घटना जरूर हुई है कि ये बायर्स सेलर्स बन गए। समझिए बात को, चीज समझिए, बैकग्राउंड समझिए, इसके पीछे का राज समझिए, रीजन समझिए कि क्यों मैं कह रहा हूं। जरा सीधा सीधा इसे जाके एक्सेप्ट मत करिए, समझने की कोशिश करिए, इसके पीछे क्या चल रहा है उसको समझने की कोशिश करिए। बायर्स अचानक में सेलर्स बन गए, कुछ ना कुछ तो बड़ा घटा है कंपनी के साथ, क्या घटा है वी डोंट केयर, लेकिन हमें ये चार्ट बता रहा है कि कुछ घटा है। नाउ ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा, as simple as that, right. अभी जाके कंपनी की बैलेंस शीट में उधारने लगेगा कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। दूस और ये है नेक्स्ट है फ्रेशली फॉर्म्ड लेवल। देखिए फ्रेश सप्लाई जो होते हैं वो पुराने लेवल से ज्यादा काम करेंगे, क्योंकि यहां पर फ्रेश जो बायर्स होते हैं वो फंसे हुए होते हैं, राइट। क्यों हम बोलते हैं कि फ्रेश सप्लाई जो होती है, यहां पर देखिए क्या हुआ, यहां पर फ्रेश बायर्स जो है वो फंसे हैं, यहां पर फ्रेश सप्लाई आई है, यहां पर फ्रेश बायर्स जो फंसे हैं, ये जो फ्रेश सप्लाई जो होती है ये ज्यादा इफेक्टिव होती है। ओल्ड लेवल्स तो होते ही है, लेकिन फ्रेश सप्लाई जो होती है वो, क्योंकि यहां पर फ्रेश सेलर्स, फ्रेश बायर्स फंसे हुए होते हैं, यहाँ फ्रेश ट्रेडर्स होते हैं, यहाँ पुराने ट्रेडर बैठे हुए हैं जो यहाँ पर लेके बैठे हैं ये तीन चार पांच महीने पहले या छह महीने पहले, लेकिन यहाँ पर जो है वो फ्रेश जो बायर्स होते हैं वो बैठे हुए हैं, फ्रेश लेवल्स देखने वाले बैठे हुए हैं, फ्रेश कुछ ट्रेडर्स यहाँ बैठे हुए हैं। तो ये जो फ्रेश लेवल होती है ये ज्यादा इफेक्टिव होती है एज ए रेजिस्टेंस। तो कि यहाँ पर ये जो स्विंग है ये एक फ्रेश स्विंग थी और ये जो फ्रेश स्विंग है एज एन एंकर पॉइंट ये काम आई। तो एक इंपॉर्टेंट ये भी होता है। देखिए फ्रेश सप्लाई लेवल, भाई यहाँ पर नए बायर्स फंस गए, यहाँ पर नए प्लेयर्स फंस गए, यहाँ पर नए शॉर्ट सेलर आ गए, तो ये जो फ्रेश लेवल है वो फ्रेश लेवल को हमें पहले कंसिडर करना है, राइट। फ्रेश लेवल पहले कंसिडर करना है क्योंकि यहाँ पर घाव बोलते हैं ना, घाव हरा है, अभी जख्म हरा है, राइट, धीरे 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 भरेगा। तो यहाँ पर ये जो लेवल ऊपर वाला जो लेवल है ना वो हो सकता है उनका जख्म भरने भर रहा है थोड़ा थोड़ा, लेकिन ये जो नए सेलर्स हैं जो फंस गए या नए बायर जो फंस गए उनके लिए जख्म अभी भी हरा है। जब प्राइस वहां पर वापस आएगी तो ये चुकेंगे नहीं, ब्रेक इवन पे निकलेंगे ही और बहुत सारे फ्रेश सेलर्स भी आएंगे। तो इसीलिए फ्रेश लेवल्स का इंपॉर्टेंस ज्यादा होता है, तो ये चीज का ध्यान रखिएगा। अब मैंने आपके साथ शायद पांच छह तरीके डिस्कस किए एंकर पॉइंट खोजने के और support रेजिस्टेंस मार्क करने के। तो अब जब इतना मैंने आपको बता दिया तो अब अब आप ये बोलोगे कि सर ये भी बता दो कि इनमें पावरफुल सबसे ज्यादा कौन सा है या कौन सा एंकर पॉइंट को हम मोर पावरफुल माने, राइट। ऐसा कुछ नहीं है सर, सारे एंकर पॉइंट बराबर होते हैं, पावरफुल होते हैं। मैंने आपको बताया कि राइट एंकर पॉइंट आप कैसे चुनो, राइट। अब इनमें से अगर आप एक एंकर पॉइंट चुनते हो जिनमें तीन चार कैरेक्टर होती है तो वो ज्यादा पावरफुल हो जाती है, राइट। वैसे इंडिविजुअल एंकर पॉइंट भी पावरफुल होते हैं, लेकिन अगर ऐसा एंकर पॉइंट आपको मिले जिसमें तीन चार कैरेक्टर हमें दिख रहे हो एक साथ, तो वो आप कह सकते हो कि that is more effective या मोर पावरफुल एंकर पॉइंट। जैसे कि मैंने कहा कि any one of the above discuss character will make advocate support and resistance. एक, एक, एक दमदार support and resistance बनने को तैयार है, लेकिन जैसे जैसे आप ज्यादा कैरेक्टर जो है वो अगर जैसे जैसे स्टैकअप होगा वैसे उतना बेटर या उतना बढ़िया होगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या-क्या चीजें स्टैकअप हुई। अब इस चार्ट पे अगर आप देखो तो इस लेवल पे दो तीन चीजें हमें, अ, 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 स्टैकअप मिल गई। सबसे पहले तो हमें मिला सपोर्ट टर्न इनटू रेजिस्टेंस, ये दोगलापन वाला सेटअप मिल गया। देखिए ये वाला, ये रेजिस्टेंस सपोर्ट बना। आप देखिए ये, ये जो लेवल था, ये मैं आपको यही बता रहा था कि ये एक सपोर्ट का लेवल था, ये सपोर्ट का लेवल था, ये अचानक में सपोर्ट को तोड़ के रेजिस्टेंस बनता है। अब ये जो रेजिस्टेंस बना, यहाँ पर देखिए प्राइस वापस जब आई, अब ये एंकर पॉइंट बन गया, ये एंकर पॉइंट बन गया। अब प्राइस जब इस एंकर पॉइंट के पास आई तो आप देखिए किस तरह से रिएक्ट करती है। बहुत इंपॉर्टेंट support and resistance का ये फीचर है, जो पोलैरिटी हम बोलते हैं, इसे चेंज ऑफ पोलैरिटी बोलते हैं, राइट। तो यहाँ पर पहला चीज हमें मिला कि सपोर्ट टर्न इनटू रेजिस्टेंस। दूसरा चीज मिला कि लेटेस्ट स्विंग था, यहाँ पर फ्रेश सप्लाई थी, ये, अ, नया स्विंग था। तीसरा मोस्ट ऑब्वियस, एकदम ऑब्वियस है ये लेवल, कोई झोल झाल झमेला नहीं है, यहाँ पर कुछ फंसा हुआ कुछ आपको झमेला नहीं दिख रहा है, क्लैरिटी है, ऑब्वियस लेवल है, और साथ ही साथ यहाँ पर शार्प रिवर्सल है। इस जगह से पहले जो रिवर्सल हुई है शार्प रिवर्सल हुई है। तो चार चीजें हमें यहाँ पर मिल गई जो हमें बता रही थी कि ये एंकर पॉइंट बहुत स्ट्रॉन्ग एंकर पॉइंट है। और वहाँ पर देखिए प्राइस वापस जब यहाँ रिविजिट करती है तो किस तरह से वाटरफॉल स्लाइड जिसे हम बोलते हैं वो हमें देखने को मिलता है। इस तरह से आप प्रोबेबिलिटी स्टैक अप कर सकते हो। आगे देखिए यहाँ पर मल्टीपल रिजेक्शन, यहाँ पर क्या-क्या मिल रहा है हमें, देखिए इस एंकर पॉइंट पे क्या-क्या मिल रहा है। पहले मल्टीपल रिजेक्शन मिल रहा है, एक दो तीन, फिर यहाँ पर ये लेटेस्ट स्विंग, ये फ्रेश स्विंग मिल रहा है, ये वाला फ्रेश स्विंग है। तीसरा है मोस्ट ऑब्वियस लेवल, साफ-साफ पता लग रहा है कि यहाँ पर सप्लाई है। चौथा है पोलैरिटी चेंज, देखिए जो सपोर्ट था वो रेजिस्टेंस में बदल गया, और साथ ही साथ स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन हमें देखने को मिल रहा है, स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन हमें मिला इन लेवल से, देखिए प्राइस गैप डाउन होकर नीचे की तरफ गई, स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन हमें मिला। तो पाँच चीजें हमें यहाँ मिली।
पांच चीजें हमें यहां मिली। प्रोबेबिलिटी हमने स्टैकअप कर दी, ये एक इंपॉर्टेंट Anchor Point बन गया। एक नहीं पांच चीजें आपको बता रही है कि यहाँ पांच पांच घटना घटित हो गई है, राइट। तो फ्रेंड जैसे मैंने कहा कि आप लोगों को, बहुत लोगों को ये, ये प्रेजेंटेशन चाहिए होती है, तो प्रेजेंटेशन चाहिए तो nine seven four eight one seven three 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 ये हमारा टेलीफोन नंबर है और जहां पर हमारे बंदे बैठे रहते हैं। और आपको क्या करना है कि आप ये प्रेजेंट जो हमारा वीडियो है अपने ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ, बहुत सारे, जैसे बहुत सारे ग्रुप में टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक, फेसबुक में कितने सारे स्टॉक मार्केट के ग्रुप है, टेलीग्राम में कितने सारे स्टॉक मार्केट के ग्रुप है, व्हाट्सएप में कितने सारे स्टॉक मार्केट के ग्रुप है, आप बस वहां पर शेयर कर दो हमारा वीडियो और फिर आप जो है आप एक स्क्रीनशॉट भेज दो इस नंबर पे कि सर हमने आपका वीडियो शेयर कर दिया है, राइट। ये स्क्रीनशॉट भेज दो कि आपने, हमने आपका वीडियो शेयर कर दिया है, तो हमारा जो बंदा आपको इस नंबर से तुरंत ये प्रेजेंटेशन आपको भेज देगा और आप ये सब चीजें जो है अपने पास बार-बार रेफर करने के लिए रख सकते हो। आराम से इसको देखो, वीडियो को देखो, इसको देखो, वीडियो को देखो, बहुत क्लैरिटी आपको मिलेगी। नेक्स्ट यहां पर भी देखिए, यहां पर सेम चीज, और जैसे मैंने आपको कहा कि चेंज ऑफ पोलैरिटी वाला जो है हमारा वो सबसे बेस्ट है, मेरा तो मेरा पर्सनल बेस्ट है ये रेजिस्टेंस जोन। तो यहां पर देखिए क्या हो रहा है। और एक और चीज देखिए, there can be multiple resistance zone. देखिए मल्टीपल रेजिस्टेंस जोन भी हो सकता है, एक चार्ट पे मल्टीपल रेजिस्टेंस जोन भी हो सकता है। तो पहला रेजिस्टेंस ये है, फिर टूट के यहाँ ये फ्रेश रेजिस्टेंस बना रहा है। वो तो हम जानते हैं कि भाई एक लेवल ऑफ रेजिस्टेंस टूटता है तो दूसरा लेवल ऑफ रेजिस्टेंस एक्टिवेट हो जाता है, लेकिन वो अलग-अलग लेवल को चूज हम कैसे करें वो बहुत जरूरी है। वो राइट Anchor Point को यूज करके चूज करना है, राइट। तो आप, आप पूछोगे सर क्या ये, ये लेवल को मैं रेजिस्टेंस की तरह यूज नहीं कर सकता था इस लेवल को? अब इस लेवल को हम लोगों ने छोड़ा है तो कोई कारण से छोड़ा है, यहाँ पर ज्यादा हम लोगों को चीजें मिल रही हैं, यहाँ पर चेंज ऑफ पोलैरिटी है, यहाँ पर रिजेक्शन ज्यादा है, यहाँ पर फॉल ज्यादा है, तो हम लोगों ने ये ज्यादा ऑब्वियस, ज्यादा स्ट्रॉन्ग जगह को लिया है। ये जो लेवल है हो सकता है कि प्राइस इसको तोड़ दे फिर नेक्स्ट लेवल पे जाए, तो ये समझना बहुत जरूरी है कि कौन सा लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। नेक्स्ट प्रॉब्लम ये आती है कि रेजिस्टेंस और सपोर्ट जो होते हैं ना सर, वो एक सिंगल लाइन नहीं होते, एक सिंगल लेवल नहीं होते, वो एक जोन होते हैं। तो इस तरह से जब प्राइस जो होती है वो प्राइस एक सिंगल लाइन में नहीं रहती, थोड़ा सा ऊंच नीच प्राइस में चलते रहता है। तो अगर आप ऐसे सिंगल लाइन खींचोगे ना तो फिर आपको कंफ्यूजन हो जाएगा कि भाई ये तो तोड़ रहा है, तो तोड़ रहा है, तो ऊपर नीचे ब्रीच कर रहा है। इसीलिए हम क्या करते हैं, एक लेवल पे ड्रॉ करते हैं, एक जोन बना लेते हैं कि ये भैया सपोर्ट जोन है और ये जो है एक रेजिस्टेंस जोन है, व्हाटएवर, राइट, ये तो रेजिस्टेंस जोन है। देखो हम एक अलग जोन बना लेते हैं। तो अभी देखिए अगर आप एक इस तरह से हम लोगों ने जोन बना लिया, तो यहां पर देखिए क्या है कि जब थोड़ा सा प्राइस अगर ब्रीच भी कर रहा है तो हम उसको कंसीडर कर रहे हैं, राइट। तो एक एक्यूरेट लेवल support रेजिस्टेंस नहीं होता, एक जोन होता है, तो प्राइस थोड़ा सा ऊपर नीचे ब्रीच करेगी।
देखिए यहाँ पर प्राइस जो है वो ब्रीच करेगी, लेकिन जोन बनाते समय भी एक चीज ध्यान रखना है कि जोन जो है कॉम्पैक्ट होना चाहिए, राइट, एकदम कॉम्पैक्ट होना चाहिए, छोटी सी गली होनी चाहिए। ये देखिए एकदम कॉम्पैक्ट होना चाहिए, थोड़ा सा आपको अलाउड है भाई, एक परसेंट दो परसेंट का आपको अलाउड है, एक परसेंट दो परसेंट का ये आपको जो बोलते हैं बफर अलाउड है, एक परसेंट दो परसेंट का बफर जो है वो आपको अलाउड है। छोटी सी गली होना चाहिए, कॉम्पैक्ट एरिया होना चाहिए, ये चीज याद रखिएगा जोन बनाते समय। कई बार मैंने देखा है कि ये गली के जगह लोग जो है हाईवे बना देते हैं, पूरा का पूरा हाईवे बना देते हैं, पूरी की पूरी लॉरी निकल जाएगी, उतना बड़ा जोन बना देते हैं और बोलते हैं ये रेजिस्टेंस है, इतना बड़ा जोन बना दिया और ये रेजिस्टेंस है, पूरा का पूरा लॉरी निकल जाएगा सर उसके बीच से, तो वो रेजिस्टेंस का नहीं होता है। तो देखिए अब अगर ये मैं बोलूं दस परसेंट का जोन आपने बना दिया, दस परसेंट का जोन बना दिया एज ए रेजिस्टेंस, अब बोलो ये रेजिस्टेंस है, अरे भैया दस परसेंट में तो <laughs> हम लोग तो कई बार टर्नओवर करके गेम ही खत्म कर देंगे। तो भाई हाईवे मत बनाओ, कॉम्पैक्ट लाइन होती है, एक नॉर्मल लेवल होता है, ये चीज का ध्यान रखो। तो देखिए जैसे यहां पर जैसे हमने एक लाइन खींची सपोर्ट की, तो हम देख रहे हैं कि प्राइस जो है वो एक आधा परसेंट थोड़ा सा ऊपर नीचे कर रही है। तो हम क्या करेंगे, इस थोड़े से करेक्शन को इंक्लूड करने के लिए हम एक जोन बना देंगे। अब देखिए बेटर लग रहा है, राइट। अब इसको हम ऐसे नहीं कर सकते, ये ऐसा जोन नहीं बना सकते, ये सपोर्ट जोन है, ऐसे नहीं बना सकते, थोड़ा सा कॉम्पैक्ट और सही। ये चीज का भी ध्यान रखिए कि सपोर्ट जोन कैसा होना चाहिए। लोग तो सेवा को बता दोगे जोन होता है, जोन होता है, जोन होता है, अरे भाई जोन कैसा होता है ये भी देखो, राइट। तो हाईवे मत बनाओ, जोन बनाओ, गली बनाओ, छोटी सी गली बनाओ, गली बॉय बनो, राइट। हाईवे पे ज्यादा तमाशा मत करो। तो this is again a way to draw the zone. अभी support रेजिस्टेंस कैसे बनता है, क्या जोन होता है, क्या Anchor Point होता है, ये हम लोगों ने देख लिया। अब यहां पर प्राइस आए तो आपको क्या करना है, यहां पर बहुत सारी चीजें जो आप कर सकते हो, खरीदना है, बेचना है, क्या देख के खरीदना है, क्या देख के बेचना है, और, और बहुत सारी चीजें जो हम इस सीरीज को जब हम आगे कंटिन्यू करेंगे तो हम देखेंगे। तो अभी मेन इंपॉर्टेंट है ये प्रैक्टिस करो आप जाके कि Anchor Point कैसे ढूंढे, support resistance कैसे ढूंढे, ये समझना ज्यादा जरूरी है। तो फ्रेंड्स इसी के साथ आज का एपिसोड यहीं खत्म करते हैं। नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे कि support resistance जो हम लोगों ने ड्रॉ किया है उसको कैसे यूटिलाइज करें अपनी ट्रेडिंग में। अगर आपको हमारा, अ, ये वीडियो पसंद आ रहा है, अगर आपको हमारा डिलीवरी का तरीका पसंद आ रहा है, इनिशिएटिव पसंद आ रहा है, तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करे बिना आगे मत बढ़िए और शेयर तो जरूर करिएगा। मैं bharat jhunjhunwala तब तक के लिए आपसे इजाजत मांगता हूं। Keep earning, keep learning, keep sharing. जय हिंद, जय भारत एंड स्टे सेफ।